हेलो बहनों एवं भाइयों, आप कैसे हैं? आशा करते हैं आप सब अच्छे एवं स्वस्थ होंगे। साथियों, आज हम आप लोगों के लिए एक नई रेसिपी लेकर के आए हैं, आलू धनिया। तो चलिए आलू धनिया बनाना स्टार्ट करते हैं। साथियों, आलू धनिया बनाने के लिए हमने ये 300 ग्राम आलू छोटे साइज़ के लिए हैं। ये लाल वाले आलू हैं। इनकी साथियों आलू धनिया बहुत अच्छी बनती है, इसकी सब्जी भी बहुत अच्छी बनती है, स्वादिष्ट लगती है, इसलिए हमने ये लाल वाले आलू लिए हैं और इनको हमने साफ पानी से धुल लिया है। अब इनको साथियों हम उबलने के लिए रख देंगे, कुकर में हम इनको रख देंगे उबलने के लिए। इसके लिए हमने ये धनिया लिया है बहुत सारा, छः हरी मिर्च ली हैं हमने और एक अदरक का टुकड़ा लिया था, उसको हम इस तरीके से देखिए बारीक काट लिया है। ये हमने फलाहारी नमक लिया है एक चम्मच, एक चम्मच हमने ये काला नमक लिया है और एक चम्मच ये जीरा लिया है। ये तीन चीज़ें और ली हैं। साथियों, एक हमने ये देखिए नींबू लिया है। नींबू का रस हम इसमें इस्तेमाल करेंगे, इसकी खटास बहुत अच्छी आती है, बहुत अच्छे आलू धनिया में ये लगता है। ये देखिए साथियों, हमने आलू कुकर में उबलने के लिए रख दिए थे, उबल गए हैं आलू। इनका छिक्कल मैंने हटा दिया है, छील लिए हैं। और ये देखिए इस तरीके से बढ़िया से आलू एक साइज़ के निकल आए हैं, छोटे वाले आलू हैं और बहुत टेस्टी लगते हैं साथियों। इनको हम दो पीस में काट लेंगे। सारे आलू इस तरीके से देखिए दो पीस करेंगे, बहुत बारीक नहीं करेंगे। दो पीस में साथियों बहुत अच्छी आलू धनिया बनती है, लगती है, इसमें मिक्स हो जाती है अच्छे से और बहुत बढ़िया बनती है, बहुत स्वादिष्ट लगती है। ये देखिए इस तरीके से सारे आलू के दो दो पीस कर लेंगे। ये देखिए सारे आलू के दो पीस कर लिए हैं। अब साथियों जो धनिया लिया था उसको अब बारीक बिल्कुल पीसेंगे मिक्सी में। इसको हम जार में रखेंगे।
और इसको बहुत बारीक पीसेंगे। ये हरी मिर्च जो हमने ली थी छः, वो भी इसमें डाल देंगे। अदरक का टुकड़ा एक काट के रखा था, वो भी इसमें डाल देंगे। ये जीरा भी साथियों इसी में डाल देंगे, ये भी पीस लेंगे इसी के साथ। और नमक जो हमने लिया था वो भी इसमें डाल देंगे। काला नमक भी डाल देंगे इसमें। और साथियों दो तीन आलू उबलने में फूट गई थी, उनको हमने मिक्स कर लिया है, वो भी इसमें डाल देंगे। ये देखिए, इसको भी इसी में पीस लेंगे। ये देखिए सारी चीज़ें इसमें पीस ली हैं मिक्सी में, बहुत ही बारीक पीसी हैं और आप ऐसे बारीक पीस लें, मोटा मत पीसें इसको, बारीक पीसें। ये अब एक बाउल में साथियों आलू रखेंगे और इसी में सारी सामग्री डालेंगे। ये कटे हुए आलू रख लिए हैं इसमें और ये धनिया का जो पेस्ट तैयार किया था हमने, ये अब इसमें डाल देंगे और आलू के साथ मिक्स करेंगे। अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। ये धनिया का पेस्ट और ये एक चम्मच हींग डाल ली हमने इसमें। हींग भी डाल लें, बहुत अच्छा फ्लेवर। नींबू का रस देखिए निकाल लिया था, वो भी हमने इसमें डाल दिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। सारे आलूओं में ये धनिया का जो पेस्ट है ये सब मिक्स हो जाए, तब तक इसको मिक्स करते रहें। ये देखिए, ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है इसमें। और साथियों इसमें बहुत टाइम नहीं लगता है, ये फटाफट बन जाता है। बहुत अच्छा बनकर आलू धनिया तैयार हुआ है साथियों। तो ये मेरा बनाने का तरीका अगर आपको अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एवं कमेंट करें। यदि साथियों आप चैनल पर नए हों तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो देखने के लिए साथियों आपको बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार साथियों।